Okay, let's start without wasting time. Monday के एनालिसिस करते हैं अपना। Nifty bank Nifty fin Nifty क्या मूव करना है, कुछ कोशिश कर सकता है, कैसा ऑप्शन डेटा बना है, किधर की साइड मार्केट खुलेगी, खुलने के बाद का क्या रिएक्शन और ट्रेड हम लोग प्रेफर करेंगे, ठीक है। सेकंड चीज़, आ, कल आपने अगर ध्यान होगा तो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि गैप अप खुलेगी मार्केट और गैप अप खुलने का रीज़न क्या था, डेटा हम लोगों ने देखा था। सेकंड चीज़ क्या है, 46,700 अगर आप कल याद होगा लेवल कि अगर किसी को शॉर्ट सेल करना है तो कहाँ पे करता है, दो जगह करता है, ब्रेकडाउन पे करता है या फिर रेजिस्टेंस पे आके करता है, पर्टिकुलर लेवल पे आके नेगेटिव एक्शन के साथ। तो वहाँ पे कौन सा था 46,700 और बहुत अच्छा मार्केट वहाँ से घूमा, ठीक है। अ, चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या ये कंटिन्यूशन में रहने वाला है ट्रेंड या फिर क्या चीज़ है, because ऊपर पे एक नेगेटिव कैंडल बनाई है that to resistance पे, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, सपोर्ट पे आके खरीदने में बड़ा डर लगता है और रेजिस्टेंस पे आके बेचने में बड़ा डर लगता है, दोनों ही चीज़ें होती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्टिंग के पॉइंट ऑफ टाइम पे लगता है, उसके धीरे धीरे करके जब मैच्योर हो जाता है तो अपने को आदत पड़ जाती है। सबसे पहले अभी मैं बात करता हूँ फिफ्टीन टाइम फ्रेम पे आपका वन डे का, ठीक है। उस क्या हुआ है, मार्केट ने यहाँ से ब्रेकडाउन दिया, उसके बाद कई दिनों से यहाँ पे खिचड़ी पका रहा है। ये चार दिन बड़े ही ख़राब थे because market एक ही लेवल में था लेकिन बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल था। उसके बाद आज ब्रेकआउट दिया, ऊपर जाने के बाद यहाँ से आपका रेजिस्टेंस दिया। अभी भी उसने 46,700 से लेके 47,000 का जो जोन है वो ब्रीच करके क्लोज नहीं दिया है। इसका मतलब अभी हम लोग स्ट्रॉन्ग करने में जल्दबाजी नहीं करेंगे। और ये चीज़ हम लोगों ने कल देखी भी थी ना, राइट, कि अभी कल आज मतलब टुडे फ्राइडे को नहीं तोड़ने वाला bank Nifty, वो उसमें तो कोई डाउट ही नहीं था, ठीक है। कोई बात नहीं, शॉर्ट का ट्रेड बड़ा अच्छा चलता है जब भी चलता है। तो यहाँ पे लिया भी था मैंने, ठीक है, इस जगह पे, और अच्छा चला था forty six thousand six twenty five के आसपास। यहाँ पे बहुत जल्दी उसने टारगेट दिया था। यहाँ पे हम लोगों ने समवेयर अराउंड बाई किया था bank Nifty को और छोटा सा स्टॉप लॉस छोटा लगाया था, ठीक है। वो स्टॉप लॉस छोटा लगाने की वजह से अपने आंकड़ा कट गया था। कोई बात नहीं, कोई मार्केट जो था आपका टोटली एक रेंज में रहा, ठीक है। अभी आप देखोगे तो मार्केट में वही सेम चीज़ करना चाहिए हमेशा। प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए कि मार्केट कहाँ की तरफ खुलेगी, ठीक है। पहले खुलेगी कहाँ वो देखते हैं हम लोग ऑप्शन चेन से। अगेंस्ट में खुलेगी तो क्या प्लान करना है, अगर साथ में खुलेगी तो क्या प्लान करना है, वो चीज़ें हम लोग देख लेंगे। सबसे पहले मैं बात करता हूँ तो ये this is your support area, ठीक है, जहाँ से बार बार मार्केट आज लौट रही थी। ये कौन सा लेवल आता है, 46,300, यानी कि अगर गैप डाउन तीन केसेस होंगे बहुत आराम से इजी। कल भी इजी एनालिसिस थी, आज भी इजी एनालिसिस थी। हालांकि आज ऑप्शन सेलर का डे ज़्यादा था, पूरे टाइम ऑप्शंस गलते रहे। सेंसेक्स का ऑप्शन मैंने बताया था seventy two thousand four hundred का ऑप्शन में टू थर्टी टू रुपीज़ पे दोनों का PREMIUM चल रहा था और ये क्लोज हुआ है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ पे और एक जीरो पे, तो मतलब इतना साइड वेस्ट था मार्केट। चलो कोई बात नहीं, सेवन ये forty six thousand three hundred ये नोट कर लेना लेवल। अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलता है तो लगाना ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी और पहला ट्रेड शॉर्ट का मिल जाएगा। आज मैं क्यों शॉर्ट का ट्रेड ढूंढ रहा था, क्योंकि दो दिन से बाइंग आई है, कभी तो प्रॉफिट बुकिंग आएगी ना किसी भी पर्टिकुलर टाइम पे, हो सकता है यहाँ से पहले आ जाए स्टार्टिंग में, हो सकता है बाद में आए, ठीक है, वो चीज़ होती है। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Forty six thousand three hundred अपने ने मार्क कर लिया, ठीक है, यहाँ से मैं मार्क कर लेता हूँ forty six thousand three hundred, इसके नीचे गैप डाउन, ठीक। अगर गैप डाउन खुलता है और मार्केट आपकी रिकवर नहीं करती है तो आप ऑप्शन चेन पे देखना ये सारे एरिया आपके रेजिस्टेंस के बन जाएंगे और अच्छी कॉल राइटिंग आपको दिख जाएगी। मार्केट आपको नीचे के लेवल यानी forty six thousand fifty obviously and then आपका forty five thousand nine hundred की तरफ जाने को ट्राई करेगा। ये हो गया गैप डाउन का केस, ठीक। What if market range में साइडवेज खुला, साइडवेज खुला थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा because यहाँ पे जब तक नीचे नहीं जाएगा इसके तब तक ऑप्शन सेलर आपका दिक्कत नहीं होगा। साइडवेज के केस में मैं आपसे हाईली रिकमेंड करूंगा कि आपको RV डेटा जो है ना, RV सेटअप में, इसमें आपको ऑप्शन सेलिंग के लेवल्स देखने हैं। क्यों ऐसा होता है? लेट से मैंने एक पुट बेची है forty six thousand two hundred की, लेट से एग्जांपल समझना, मार्केट खुल गया थ्री हंड्रेड के नीचे और थ्री हंड्रेड की पुट बेची है मैंने, मैंने तो बेची है चार सौ रुपये पे और इसने ब्रेक डाउन दे दिया। ब्रेक डाउन देने के बाद फॉल्स देके मार्केट ऊपर चला गया। क्यों? Because चार सौ वाला पुट राइटर ट्रैप ही नहीं हुआ ना अभी, तो वो अपडेट होते हैं लेवल्स मंडे की मॉर्निंग से पहले पहले हंड्रेड परसेंट अपलोड होंगे, तो आप वहाँ पे जाके जरूर देख लेना कि कहाँ पे पुट राइटर बैठा है। ये हो गया अपना साइडवेज का केस। तो साइडवेज के केस में नीचे का वो ध्यान में रखना, अगर वो पुट राइटर फंसता है तभी आपको नीचे का ट्रेड मिलेगा, ठीक है, नहीं तो क्या होगा टू हंड्रेड के आसपास आएगा और वापस से आपका फॉल्स ब्रेकडाउन देने के बाद मार्केट ऊपर चला जाएगा, वो चीज़ ध्यान में रखना। और अगर ऐसा होता है तो फिर वही अगेन बड़ा टारगेट रखना, one is to two, one is to three को प्लान करना, मार्केट के नीचे गया लेट से और फॉल्स ब्रेकडाउन देने के बाद फिर ऊपर चला गया तो आपकी ऊपर की रेंज बहुत तेजी से टेस्ट करेगा, ठीक। ये हो गया आपका साइडवेज का केस। साइडवेज का केस खुल के अगर मार्केट वापस से ब्रेकआउट देता है forty six thousand five fifty के ऊपर निकलता है तो ऑब्वियसली सेवन हंड्रेड सेवन फिफ्टी तक के लिए प्लान करेंगे। ये होगा साइडवेज का केस। अब क्या होता है, मार्केट खुलता है गैप अप, ठीक है, बहुत आराम से प्यार से तरीके से समझेंगे। अगर मार्केट खुलता है गैप अप, अगर forty six thousand five hundred के ऊपर खुलता है फिर हमें क्या देखना है, वही सेम चीज़ ऑप्शन राइटिंग के लेवल से कॉल राइटर कहाँ पे बैठा है, because call writer फंसेगा नहीं तो ब्रेकआउट देके फॉल्स ब्रेकआउट लेके नीचे आ जाएगा मार्केट, राइट। तो वो चीज़ को ध्यान में रखना। ये हो गया अपना साइडवेज का ऊपर का केस। हालांकि रेंज कितनी आ रही है आपकी forty six thousand three hundred और फाइव फिफ्टी ऊपर की, इस सौ दो सौ ढाई सौ पॉइंट की रेंज में तो ट्रेड करना नहीं होता है, ठीक है। ये हो गया अपना बैंक Nifty का, तीनों केस डिस्कस कर लिए। ऊपर के लेवल्स क्या हैं आपके, सेवन हंड्रेड तो है ही ऑब्वियसली, और उसके बाद नाइन हंड्रेड फिफ्टी का लेवल जो आ रहा है वो सेकंड लेवल है, ठीक। नीचे कौन सा लेवल है, यहाँ पे आपका फोर्टी सिक्स थाउजेंड फिफ्टी का इंपॉर्टेंट लेवल है एंड then आपका nine hundred and six hundred important level है, ओके। आते हैं अपने लोग, अब देखते हैं खुलेगी कहाँ मार्केट, पहले bank Nifty पे ये देख लेते हैं कहाँ पे आपकी। ओके, ये पुट राइटर्स forty six thousand five hundred के ट्रैप होके गए हैं, ये ट्रैप होके तो गए हैं लेकिन किस लेवल के ऊपर ये ट्रैप होंगे तब आपको एक शॉर्ट का ट्रेड मिलेगा, वो चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। और ये आपको forty six thousand five hundred पे ही कॉल राइटर है और नीचे फोर्टी सिक्स थाउजेंड पे पुट राइटर है और फोर्टी सेवन थाउजेंड पे कॉल राइटर है, यानी कि लोग आराम से फोर्टी सिक्स थाउजेंड सेवन ना टूटते हुए देख रहे हैं नीचे और ऊपर फोर्टी सेवन थाउजेंड भी नहीं टूटते हुए देख रहे हैं, आराम से लेके गए हैं। तो यानी कि चांसेस क्या है, थोड़ा भी मार्केट टाइम स्पेंड करेगी इसी लेवल्स के बीच में। कहाँ पे, नीचे आपका आ रहा है फोर्टी सिक्स थाउजेंड, यहाँ पे फोर्टी सिक्स थाउजेंड फिफ्टी का, और ऊपर आपका फोर्टी सेवन थाउजेंड का, ठीक है। ओके, Nifty पे आते हैं। Nifty ने आज वीकनेस नहीं दिखाई, हालांकि लास्ट में बैंक Nifty गिरा था लेकिन Nifty नहीं गिरा, ठीक है। अगर Nifty की बात करता हूँ तो क्या वो मार्केट खुलते नीचे आया। यहाँ पे हम लोगों ने एक शॉर्ट स्ट्रैंगल किया था। अब जो लोग, मैं आपको बताता हूँ क्यों इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है सेटअप की। यहाँ पे जब मैं गया अपने और चेक किया मैंने यहाँ पे, ठीक है, मॉर्निंग में मैंने शॉर्ट का ट्रेड प्रेफर करा था लेकिन डेटा सजेस्ट नहीं कर रहा था, इसलिए मैं तुरंत निकल गया। यहाँ पे भी आपका साइडवेज का था, ठीक है, तो मैंने डेटा सजेस्ट नहीं कर रहा है मुझे शॉर्ट साइड के ट्रेड में रहने को, तो मैं शॉर्ट में मॉर्निंग में नहीं रहने वाला। और डेटा भी यहाँ देख रहे हो ब्लू ब्लू है, ब्लू का मतलब कोई आपको सजेशन नहीं दे रहा डेटा, ग्रीन मतलब बुलिश है। तो Nifty का डेटा आपका बुलिश साइड पे ही था, इसलिए शॉर्ट का ट्रेड हमने लेते ही एग्जिट ही कर दिया था, ऑलमोस्ट सौ दो सौ रुपये का जो लॉस लिया था। तो यहाँ पे मैं गया ऊपर, then अपना साइडवेज हो गया, और यहाँ पे टोटली साइडवेज रहा Nifty. क्यों रहा? सेंसेक्स की वजह से, सेंसेक्स टोटली साइडवेज था, ठीक। तो अभी मेरे को क्या था, Nifty के अंदर बाईस हज़ार पचास तो है ही ऊपर का लेवल, और नीचे अगर मैं देखता हूँ तो एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो रही है, ठीक है। यहाँ से आप ड्रॉ करते हुए जाओगे तो ये आपकी आगे तक एक्सटेंड करोगे तो यहाँ पे आ रही है, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन जब तक चल रही है तब तक चलती रहेगी, इंटैक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, टूटेगी तब उसमें ब्रेकडाउन लेंगे। इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया कौन सा है जहाँ से ब्रेकआउट आया था, कहाँ से आया था, यहाँ पे आपके बायर्स बैठे 890 पे। तो अभी जब तक 890 Nifty में नहीं टूट रहा है, we are Nifty में हाँ ठीक है, बुलिश साइड पे ही सिनेरियो है। ऊपर कौन सा, ऑब्वियसली लाइफ टाइम हाई के आसपास आएगी तो आपका बाईस हज़ार एक सौ पच्चीस के आसपास आपका रेजिस्टेंस लेगी। यानी कि जब तक बाईस हज़ार डेढ़ सौ दो सौ का लेवल ऊपर पे नहीं टूट रहा है और नीचे आपका इक्कीस आठ सौ नब्बे तक नहीं टूट रहा है, हो सकता है ये वीक आपका फिर से इस रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर जाए, ठीक है। ट्रिगर भी नहीं है मार्केट के पास सच कि गिरे क्यों और आपको भागे क्यों, ठीक। फिर Nifty का हम लेते हैं because फिर Nifty का आपका इसमें बनता है ना ट्रेड, मंडे को हम लोग एक्टिव हो जाते हैं because expiry होती है, ठीक। फिर Nifty सबसे वीक है, अगर आप ध्यान से देखो, ये इस दिन से ब्रेकडाउन आया था, ध्यान समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कौन सा दिन है आपका, सेवनटीन जनवरी का ओपन प्राइस है, वो चेक करना है। बैंक Nifty का सेवनटीन जनवरी का ओपन प्राइस को टच कर दिया। फिन Nifty ने अगर आप देखोगे तो सेवनटीन जनवरी का ओपन प्राइस 27 29 था, वो टच नहीं किया। और Nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो सेवनटीन जनवरी का ओपनिंग प्राइस से ऊपर ही चल रहा है। यानी कि अगर तीनों इंडेक्स में मैं सबसे स्ट्रॉन्ग क्या मानूँ, Nifty, तीनों में सबसे वीक क्या मानूँ, फिन Nifty, और सबसे बीच का क्या है, bank Nifty, ठीक है। ये अपना दिख रहा है। चलो कोई बात नहीं, इस Nifty फिन Nifty में लेवल्स को चेक करते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट लगाता हूँ पहले, ठीक है, ये आ गया। कहाँ पे इसमें इसने जहाँ से ब्रेकआउट दिया था और कहाँ पे दोबारा बायर्स आए थे, ये लेवल आ रहा है ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड का। तो फोर हंड्रेड का लेवल और थ्री एट्टी का लेवल जब टूटेगा तब इसमें आपको बेरिशनेस के बारे में सोचना है, नहीं तो ऊपर के लेवल। मैंने ये बात आपको कई बार बताया है, फिर बता रहा हूँ कि आपको बाइंग के तीन पॉइंट्स कौन से होते हैं। एक पॉइंट ब्रेकआउट जो three out of ten times आता है, दूसरा होता है सपोर्ट प्लस पॉजिटिव एक्शन, ठीक है, ये आपका समझो छः बार आ, काम करता है दस में से। और फिर आता है आपका false break out sorry break down false break down. तो इन तीनों जगह पे बाय होता है, ये एक बार आता है दस में से, ठीक है। तो ये भी मिलता है, ये भी मिलता है और ये भी मिलता है। तो आपको समझ में आना चाहिए कि कब मेरे को बाय करना है। यही तीन एरिया होते हैं जहाँ पर आपको बाइंग का ट्रेड इनिशिएट करना होता है, ठीक है। ओके, तो Nifty में फोर ट्वेंटी फोर ब्रेक डाउन का लेवल क्या है, फोर हंड्रेड सिक्सटीन से थ्री एट्टी के बीच का। ये लेवल के नीचे पे बेरिशनेस है। ऊपर आपके रेजिस्टेंस कहाँ बैठे हैं, ऑब्वियसली ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बैठी है, और उससे पहले आपकी है ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे डबल टॉप से, जहाँ से मार्केट ने दो बार सेलिंग आई है, यानी कि यार आया आज भी वहीं से आया ट्वेंटी थाउजेंड फाइव थर्टी से, आज भी वहीं से ही ये गिरा है। तो यानी कि ब्रेकआउट कब आएगा इसमें, फाइव थर्टी फाइव फिफ्टी के ऊपर, और ब्रेकडाउन आएगा आपका कहाँ पे, थ्री सेवेंटी के नीचे। याद रखना फॉल्स ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन भी आ सकता है, तो उसको भी ध्यान में मद्देनजर रखते हुए चलना, इसलिए यहाँ पे आपको ऑप्शन शीट पे देखते हुए चलना होगा, ठीक है। कहाँ से मिलेगी आपको व्हाट्सएप कर देना है, ऑप्शन चेन पे आ गए हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, ठीक है। फिर Nifty का भी एक बार आप देख लेते हैं। ओके, फिर Nifty में भी टोटली राइटिंग है, टू लाख वन लाख ये सब चीज़ें ठीक है। कॉल पुट बराबर ही बैठे हैं, थोड़ा टोटली साइडवेज का डेटा है। तो क्या बहुत इंटरेस्टिंग कुछ है, लेट्स सी ओपन कहाँ पे होती है मार्केट, वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, और फिर किस तरीके से आपका सेटअप बनता है वो देखते हैं, ठीक है। सारे लेवल्स वगैरह हम लोगों ने मार्क करनी है, कोई खास टफ एनालिसिस है नहीं, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.